नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका, मैं हूँ आपके साथ जोतिष गुरू शिरोमनी सचित, मित्रों, कौन-कौन से ग्रह अपना परिवर्तन कर रहे हैं, कौन-कौन से नक्षत्र आगे बढ़ रहे हैं, कौन से ग्रहों के परिवर्तन से आपके जीवन में बदलाव आ सकता आपको इसी के अनुरूप दैनिक राशी फल देने का प्रयास करते हैं मेश राशी, घर में कले कलेश थोड़ा बढ़ सकता है परिवार में कहीं न कहीं किसी की सला ले लीजिए पतनी का रेस्पेक्ट करिए सम्मान करें हो सके तो ओम मंत्र कम से कम चेंटिंग के तोर पर तीन बार जाब करें शुबरंग होगा पीला ब्रशबराशी, आज ओधार दिया हुआ पैसा फस सकता है व्यापार की समस्य अलगबग जारी रहेगी स्वास्ते का बहुत ध्यान रखना होगा शुबरंग होगा गुलाबी, आज हो सके तो गणेश मंत्रों का जाब करें बितुन राशी, मित्रों की सलह से आपको खूब लाब होगा सोने के गहने, जूलरी आप समभाल कर रखें संबंदों में मिठास आईगी शुबरंग है हरा, आज लक्ष्मी मंत्रों का जाब कर लीजिए, बहुत अच्छा है करकराशी, नया व्यापार शुरू ना करें माता के स्वास्ते की चिंता खत्म होगी परिवार में खुशी भी आएगी शुबरंग है गुलाबी, आज चंद्रमा के मंत्रों का जाब जरूर करें सिंग राशी, आज लंबी यात्रा ना करें नौकरी में सफल होंगे, अपने भागे पर भरोसा रखें शुबरंग है लाल, आज नारायन मंत्र का जाब जरूर करें बात करते हैं मित्रो कन्य राशी की मन की तमाम चिंताएं आज खत्म होंगी विध्यार्ति अपनी पढ़ाही पर ध्यान दे फिजूल खर्ची से आपको बचना है दुर्गा मंत्रों का जाब कर लीजिए शुबरंगों का सुनेरी दिन आपके लिए बहुत अच्छा है तो लाराशी नौकरी में कोई बदलाव ना करें अपना वाहन बहुत ध्यान से चलाएं उधार दिया हुआ पैसा आपको नहीं मिल पाएगा शुबरंग होगा आपके लिए गुलाबी आज लक्ष्मी नाराइन का मंतर का जाब जरूर आपके काम आने वाला है विष्चिक राशी अपने गुस्य पर काबू रखिए सारे कारिये बिगड सकते हैं जरूरी वस्तु आप समाल कर रखिए मित्रों का साथ मिलेगा शुबरंग पीला आज नाराइन का वच्का पाठ करें धनुराशी अपना काम दो पहर तक निप्टा लें लेन देन बहुत सोच समझ कर करना है पिता का रेस्पेक्ट करें शुबरंग ये मरून गुरू के द्वारा दिये गई मंतर का जाब जरूर करें मकर राशी वाहन प्राप्ति का योग बना हुआ है मित्रों घर की तमाम समस्यां खत्म होंगी नए काम से आपको फाइदा अधिक नहीं हो पाएगा हरा रंग आपके लिए बेहतर है देवी मंतरों का जाब जरूर करें मित्रों ये तो था आज का देनिक राशीपल कल के देनिक राशीपल को इसी मंच के माध्यम से हम आपके समक्ष लाएंगे तब तक के लिए जुड़े रहेंगे आप हमारे साथ देजी मुझे इजाज़ए